Hello, हाय, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम है प्रेरणा कौशिक और आज बात करेंगे बॉलीवुड डीवा Yami Gautam की। बॉलीवुड की ब्यूटी क्वीन Yami Gautam की खूबसूरती का हर कोई दीवाना है। जो भी उन्हें देखता है बस देखता ही रह जाता है। बात चाहे उनकी लुक्स की हो या फिर उनकी फ्लॉलेस स्किन की, यामी का सब कुछ काफी परफेक्ट लगता है। उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि भगवान ने उनको काफी फुर्सत में बनाया है। उनकी खूबसूरती में कोई भी कमी नहीं है, मगर ऐसा उनके चाहने वालों को लगता है। Yami Gautam ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक ऐसा खुलासा किया है जिसे सुनकर उनके फैंस काफी ज्यादा शौक में पड़ चुके हैं। Yami Gautam ने एक पोस्ट शेयर किया जिसमें वो कह रही हैं कि उनको एक स्किन डिजीज है जिसका कोई भी इलाज नहीं है और स्किन डिजीज से Yami Gautam लंबे समय से लड़ भी रही हैं। आपको बता दें, Yami Gautam की इस डिजीज का नाम है केराटोसिस पिलारिस और उनको ये डिजीज टीनेज से है। इस बीमारी में स्किन पर छोटे छोटे दाने उभर कर दिखने लगते हैं और मेकअप की हेल्प से इनको छुपाया जाता है। जब से Yami Gautam एक्टिंग और मॉडलिंग करियर में है, तब से वो मेकअप की बदौलत इसको छुपा रही हैं। यामी का ये पोस्ट देखते ही देखते सोशल मीडिया पर वायरल हो गया और हो भी क्यों ना, Yami Gautam ने अपने फैंस के लिए ये शॉकिंग बात जो रखी है। Yami Gautam ने पोस्ट में अपनी बीमारी के बारे में डिटेल शेयर करते हुए लिखा, इस बीमारी का नाम है केराटोसिस पिलारिस, जो कि एक लाइलाज बीमारी है। साथ ही वो अपने सेंस ऑफ ह्यूमर के साथ ये भी कहती हैं कि ये डिजीज आपको उतना परेशान नहीं करती जितना कि आपके पड़ोस वाली आंटी करती हैं। यामी खुले तौर पर इस बीमारी के बारे में बताकर पहले से बेटर फील कर रही हैं। अपनी पोस्ट में उन्होंने लिखा, मैंने इसे कई सालों तक झेला है, लेकिन अब और नहीं। मैं अब फैसला कर चुकी हूँ कि इसको नहीं छुपाने वाली। खुले तौर पर इसे दिल से स्वीकार करूंगी और सच्चाई के साथ इस बात को शेयर कर रही हूँ। यामी के इस पोस्ट पर फैंस के अलग अलग रिएक्शंस भी देखने को मिल रहे हैं। फैंस का मानना है कि जो जानकारी Yami Gautam ने पोस्ट के जरिए शेयर की है वो काफी ज्यादा लोगों के लिए हेल्पफुल भी है, जो इस तरह की समस्या से बात करने में कतराते हैं। All in all social media पर Yami Gautam की जमकर तारीफें हो रही हैं। भाई हो भी क्यों ना, Yami Gautam ने इतने बोल्ड अंदाज में इस चीज को एडमिट जो किया है। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। Till then, this is me Prerna Kaushik signing off.
A B P news आपको रखे आगे।